वृश्चिक राशि से ठीक चतुर्थ भाव पर शनि देवता अपना प्रभाव डालने वाले हैं राहु के नक्षत्र शतभिषा पर। वास्तव में देखा जाए तो शतभिषा नक्षत्र वो नक्षत्र हो गया जो माना जाता है कि 100 तारों का समूह माना गया है, 100 चिकित्सकों का समूह माना गया है। तो इस प्रकार क्या ये प्रभाव आपके जीवन पर आपकी खुशियों की सौगात ला पाएगा? क्या कोई विशेष परिवर्तन आपके जीवन पर दिला जाएगा? क्या आपके उद्देश्य पूर्ति की ओर अग्रसित हो रहे हैं? इसी बात को हम समझने और जानने वाले हैं। यकीन मानिए, एक एक बातों को आप समझिएगा, कुछ बड़े परिवर्तन की ओर यहाँ पर ग्रह संकेत आपकी ओर इशारा कर रहे हैं। ध्यान दीजिएगा, 24 नवंबर सन 2023 से लेकर के पूरे के पूरे 6 अप्रैल 2024 तक के इतने बड़े अवधि तक के शनि देवता तो आपके रहेंगे यहीं पर, लेकिन प्रभाव होगा राहु का। अब आपके मन में एक डाउट आ सकता है कि कैसे शनि देवता किसी नक्षत्र पर जाकर के उसका नक्षत्र का फल हमें क्यों मिलेगा भाई, राहु का नक्षत्र का प्रभाव क्यों मिलेगा? तो इसके लिए हमने सीधे आपको समझाने के लिए एक प्रयास किया है। जैसे कि समझिए, ये एक टॉर्च है मान लीजिए, और इस टॉर्च में आप जो यहाँ पर बल्ब लगा हुआ है वो शनि देवता है। अब इसमें जो कवर लगा दिया जाए, जो यहाँ पर जो आवरण रहेगा उसी के अनुसार आपको उस टॉर्च में आपको रोशनी प्रदान होगी, मतलब कलर वही होगा। ठीक इस समय पर क्या होगा, 24 नवंबर को शनि देवता राहु के नक्षत्र पर पड़े जाएंगे। अब ये राहु है मान लीजिए, ये नीले रंग का। अब इस पर टॉर्च तो वही होगा, बल्ब तो शनि देवता ही रहेंगे, लेकिन राहु इसमें आवरण आ जाएगा, अर्थात आपको जो प्रकाश मिलेगा वो शनि देवता के द्वारा आपको प्राप्त होगा, लेकिन किसके होते हुए आएगा, तो राहु के माध्यम से आपको प्राप्त होगा। बस इतना ही है ये शनि का जो राहु के नक्षत्र पर प्रवेश कर रहे हैं। अब वास्तव में क्या ये हमारे लिए सफलता कारक होगा? तो अब ये समझिए, शनि देवता आपके चतुर्थ में, अब राहु का प्रभाव भी आ गया। राहु देवता इस टाइम पर आपके जीवन पर ये चल रहे हैं ठीक आपके पंचम भाव पर। पंचम भाव आपकी बुद्धिमत्ता है, पंचम भाव आपकी सोच की क्षमता है कि किस स्तर तक आप बहुत बड़े से बड़े तक सोच सकते हैं, ये सब आपको राहु बताता है, क्योंकि राहु आपके पंचम पर है। राहु हमेशा जीवन में एक्सपेंड कराता है, बढ़ोतरी का कारक माना गया है हमारे राहु देवता को। इस कारण से इस समय पर आपके सबसे ज़्यादा जो नॉलेज बढ़ने वाले हैं वो आपके कैरियर से संबंधित होंगे। क्यों? क्योंकि शनि देवता हमारे कर्म के कारक हैं और ये राहु के नक्षत्र पर होंगे। इस समय पर सबसे ज़्यादा जो बेस्ट प्रभाव आपको देखने को मिल सकता है, यदि आप प्रॉपर्टी बनाना चाहते हैं, ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। हालांकि जब ये शनि और राहु का कॉम्बिनेशन होता है तो हमें जिस भाव पर ये बनता है उसके द्वारा हमें इनसिक्योरिटी भी प्राप्त होती है। जैसे आप मकान निर्माण कराना चाहते हैं तो पिछले काफ़ी दिनों से आप सोच रहे हैं कि मैं अपना मकान बना लूं, तो कई लोगों ने तो बना भी लिया होगा, लेकिन कई लोगों के मन में ये है कि भाई कब बनेगा, या कोई प्रॉपर्टी आप खरीदना चाहते हैं या प्रॉपर्टी आप बेचना चाहते हैं, तो मन में एक इनसिक्योरिटी की भावना रहेगी कि पता नहीं वो मेरी प्रॉपर्टी खरीद पाऊंगा कि नहीं पाऊंगा, पता नहीं कहीं कि मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ जाएगा, जैसे मैं प्रारंभ करूंगा कोई मुझे आर्थिक परेशानी ना आ जाए, मैं कोई लोन लूंगा तो मुझे समस्या ना आ जाए। इस प्रकार से कई प्रकार की परेशानियां आपके मन पर रहेगी। क्यों? क्योंकि राहु का प्रभाव सिर्फ यहां पर होता है, हमारे दिमाग पर होता है, और इसी कारण से राहु करता क्या है, भय और भ्रम की स्थिति हमारे जीवन पर प्रदर्शित करता है। इसलिए आपको प्रॉपर्टीज को लेकर के आपके जीवन में देखेंगे, या फिर सुख की प्राप्ति, चतुर्थ भाव हमारे सुख है, उसकी प्राप्ति को लेकर के आपके मन में एक भय और भ्रम की स्थिति आ सकती है। यही हमारे पारिवारिक जन होते हैं, तो अपने पारिवारिक जनों को लेकर के भी भय और भ्रम की स्थिति आ सकती है। कहीं किसी के द्वारा मुझे अशांति तो प्राप्त नहीं हो जाएगा, या फिर मैंने दूसरों के लिए, अपने परिवार के लिए बहुत कुछ किया और बदले में मुझे कुछ प्राप्त नहीं हुआ, ये भावना भी यहाँ पर आने की संभावना बनती है। अब कैसे इसी शनि और शनि के राहु के नक्षत्र पर जाने के प्रभाव को हम बेहतर बना सकते हैं और कैसे ये बहुत अच्छा हमारे लिए कार्य करता है, इसको आप ध्यान से समझिएगा। शनि क्या है तो शनि ध्यान दीजिएगा आपका कर्म है, और राहु क्या है तो राहु परिवर्तन है। इस टाइम पर ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके कैरियर में परिवर्तन ना आए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर से शनि देवता सीधे आपके दसम भाव को देख रहे हैं। दसम भाव चूंकि आपके कैरियर का होता है, आपके कर्म क्षेत्र का होता है, इसलिए आपके कर्म क्षेत्र में परिवर्तन, राहु परिवर्तन लाएंगे, क्योंकि शनि देवता राहु के नक्षत्र पर है। प्रकाश आपको क्या मिल रहा है? प्रकाश शनि का मिलेगा, लेकिन राहु से होते हुए मिलेगा। राहु आपके पंचम में है, पंचम भाव आपके ज्ञान का है। तो इस समय पर अपने कैरियर में बढ़ोतरी आप अपने ज्ञान के माध्यम से कर सकते हैं, अपनी बुद्धिमत्ता से कर सकते हैं। इस समय पर आपको अच्छे अच्छे नॉलेज लेने चाहिए। ध्यान दीजिएगा, ये जैसी हमारी शिक्षा होती है वैसी हमारी भिक्षा होती है। इस प्रकार से जो हमारा टैलेंट होगा उसके अनुसार ही हमें धन की प्राप्ति होती है, इस बात को मत भूलिएगा। और कैरियर पर दे रहे हैं मतलब धन की प्राप्ति आपके कैरियर से होगी। दूसरी तरफ से चतुर्थ भाव होता है हमारी माता जी। इस समय पर माता जी के स्वास्थ्य पर नरमागर्मी हो सकती है, हो सकता है कि इस समय पर उनके स्वास्थ्य पर कोई विपरीत परिस्थितियां भी बन सकती हैं। तो इसलिए इस समय पर क्या कहा जाता है कि राहु जब चतुर्थ भाव, देखिए ये आपका घर है और घर में यदि राहु देव बैठे हैं या घर में शनि देव का प्रभाव है तो किस कैसे मानेंगे? शनि हमारे काले रंग के हैं और राहु देवता को कहा गया है जादू, जादू के कारक राहु देवता ही माने जाते हैं। इसलिए जितने भी आप जादूगर देखेंगे, बड़े बड़े जो फेमस जादूगर हैं उनके कुंडली पर आपको राहु देखने को मिल जाएगा। शनि राहु का कॉम्बिनेशन ही हमें जादूगर बनाता है। तो इस समय पर आपके मन में ये भावना आ सकती है कि कहीं मेरे घर को कोई कुछ कर तो नहीं दिया, जिसके कारण से मेरा जो काफ़ी लंबे समय से मेरी प्रोग्रेस नहीं हो रही है, कहीं किसी की दृष्टि दोष तो नहीं पड़ गई, कहीं कोई काला जादू तो नहीं कर दिया। इस प्रकार से मन में अभिवृद्धि हो सकती है। इसी बात को आपको समझना है, ऐसा कुछ भी नहीं होता। यदि ऐसा है तो इसके लिए आप सिंपल से एक उपाय कर सकते हैं। आपने देखा होगा बहुत से घरों में एक जूते टांग दिए जाते हैं घर के बाहर। इसका मतलब ये होता है काला रंग हमारे शनि देवता और राहु हमारे चमड़े को प्रदर्शित करता है। तो ऐसा यदि प्रॉब्लम आपको लगता है तो ऐसा कर सकते हैं। लेकिन दूसरी तरफ से इसके फायदे को सुनिए। शनि देवता का संबंध सिर्फ सिर्फ हमारे मेहनत से होता है और राहु देवता का संबंध सिर्फ सिर्फ बढ़ोतरी से होता है। तो जब शनि और राहु दोनों का प्रभाव आपको एक संग मिलेगा तो आपके मेहनत के अनुरूप आपको एक्सपेंड करने की, बढ़ोतरी करने की एक अवसर आपको प्राप्त होगी। इस बात को मत भूलिएगा। तो जितना हो सके इस समय पर हमको अपने कैरियर पर फोकस करना है, जितना हो सके हमें इस समय पर अपने सुख की प्राप्ति के लिए करना है, क्योंकि सुख का स्थान है। हमने अगर सुख की प्राप्ति के लिए अपने जो डिजायर है उसकी प्राप्ति के लिए यदि हमने संघर्ष किया, मेहनत किया, तो हाँ इसको शनि को हमने एक्टिवेशन में ले आया।
और राहु यहाँ पर उपस्थित है, मतलब राहु 10x करने का पावर यदि किसी ग्रह के पास है तो राहु से बड़ा कोई ग्रह नहीं हो सकता। और कर्म का फल यदि कोई देने वाला ग्रह है तो शनि के द्वारा, शनि से बड़ा कोई ग्रह नहीं हो सकता। इसी कारण से लंबे अवधि तक आपके एक ही राशि पर शनि देवता रहते हैं। ये बात तो फिक्स है कि लंबे अवधि तक रहेंगे। हालांकि आपके जीवन में इन्होंने अढ़ैया का संचार भी किया है, लेकिन कोई प्रॉब्लम नहीं है। अढ़ैया उसी को प्रॉब्लम करता है जो अकर्मणीय होते हैं, जो कर्म नहीं करते उनको ही ये अढ़ैया जो है प्रॉब्लम देगा। जो कर्मवान होते हैं, जो सदैव अपने जीवन पर आगे बढ़ने का प्रयास करते होते हैं, उनके जीवन पर शनि जरूर उनको जीवन में सफलता जरूर प्रदान करता है। दूसरे तौर पर आप ये समझिए, शनि और राहु जब एक संग होते हैं तो हमें जो लोग अपने जीवन पे फिल्म, फोटोग्राफी या फिर इंटरनेट के माध्यम से आप यदि जुड़ना चाहते हैं या जुड़े हुए हैं, उन सबको यहाँ पर प्रॉफिट हो सकता है। राहु हमारा इंटरनेट है, राहु हमारा ऑनलाइन कार्य है, तो इस समय पर प्रयास कीजिए, क्योंकि दसम दृष्टि आपके कैरियर पर ही पड़ रही है। अपने करियर पर ग्रोथ करने के लिए, अपने कुटुंब में शांति प्राप्त करने के लिए सदैव इससे आप जुड़ सकते हैं। फोटोग्राफी, फिल्म इंडस्ट्री से जो लोग जुड़े हैं उनको भी यहाँ पर सफलता मिलने की संभावना काफ़ी हद तक प्रबल हो जाती है। चूंकि यहाँ पर राहु आपके कहीं ना कहीं एक भय के सूचक होते हैं, इसलिए आपको भयभीत नहीं होना है। आप देखे होंगे कहीं पर हमें अंधेरा नजर आता है, वहां पर कुछ होता नहीं, लेकिन एक छाया हमने देख लिया और डर गए। सेम इसी स्थिति आप राहु को समझे, राहु भी एक छाया कारक ग्रह है जिसे देख करके हम डर जाते हैं। परंतु एक बात नहीं भूलना है कि राहु इतना कुछ बढ़ाने वाले हैं, क्योंकि राहु के पास तो सिर है। हमने पिछले वीडियो में इस बात को आपको बताया था कि राहु के पास सिर्फ सिर है और इस कारण से इसको सिर्फ चाहिए ही चाहिए वाली प्रवृत्ति हमारे राहु के पास है। और शनि देवता को क्या चाहिए? सिर्फ और सिर्फ कर्म चाहिए। बहुत से लोग इस वीडियो में आपको देखिएगा अंतिम में कुछ कमेंट करने वाले भी मिल जाएंगे जो ये बोलेंगे कि हमारे जीवन में कुछ नहीं हुआ, शनि और राहु ने हमारा जीवन बर्बाद कर दिया। वो सब अकर्मणीय व्यक्ति हैं, या ये मान सकते हैं कि कर्मों को उसने सही ढंग से नहीं किया, भाई हमने कोई गलत कर्म कर लिया या हमारा डिसीजन कोई गलत हो गया, और वो उसका श्रेय हम अपने ऊपर नहीं लेकर के इन शनि और राहु पर इस सारा ठीकरा फोड़ देते हैं। तो प्रभाव क्या मिलेगा भाई? तो इसके प्रभाव को समझें। ये इतना कुछ परिवर्तन का समय है आपके जीवन में जो बहुत परिवर्तन कर सकता है। हाँ, इस समय पर स्थान परिवर्तन भी संभावित हो सकती है, या फिर स्थान परिवर्तन आप कर सकते हैं, क्योंकि चतुर्थ भाव मेरा घर है। यदि मैं घर परिवर्तन, क्योंकि राहु परिवर्तन है, शनि आपके चतुर्थ में है, तो इसलिए यदि मैं अपना घर परिवर्तन करता हूं या मैं स्थान परिवर्तन होने की संभावना बनती है तो दो ही कंडीशन पे होगी। एक तो आप नया घर लेंगे तो कंडीशन बनेगी, या तो आपका जॉब, आपका प्रोफेशन चेंज होगा तो ये कंडीशन बन सकती है। अन्यथा आपने बताया कि एक उल्टा जूता आप अपने घर के बाहर या कहीं पर भी आप लगा सकते हैं। एक टोटका होता है, प्राचीन समय से चलता आ रहा है, यहाँ पर भी आपके लिए बहुत अच्छा कार्य करेगा और इसी कॉम्बिनेशन में इसी समय पर वो बहुत कुछ निकाल करके आपके जीवन पर लक्षित करा जाएगा। इस बात को कभी मत भूलिएगा।
उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।